सो गाइस क्या हाल है आप सबके? आज को एक बहुत शानदार तड़कती भड़कती सी वीडियो के साथ में। तो गाइस आज की वीडियो में करने जा रहे हैं Tata Nexon XM versus Mahindra XUV 300 W4 variant का एक कंपैरिजन वीडियो। तो गाइस आज करने वाले हैं इसके सारे Interior Exterior और सभी Specifications का डिफरेंस की फिर पता करेंगे कि कौन सी गाड़ी आपके लिए बेहतर हो सकती है। जब आप इसको ख़रीदने जाएं तो आप कौन सी गाड़ी को ख़रीदने जाएं, तो आज यही डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले बात करूं तो Tata Nexon आपके लिए मिलती है 8.15 लाख रुपीस के एक्स शोरूम प्राइस के साथ में। इसका जो डीजल पेट्रोल इंजन है वो 1.2 लीटर रेवेट्रॉन टर्बोचार्ज इंजन है। वहीं बात करूं Mahindra XUV 300 W4 variant की, तो ये भी 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन में आता है। ये भी 1200 सीसी का इंजन है और ये आता है एक्स शोरूम कीमत 8 लाख रुपए के, 8 लाख रुपीज़ के आती हैं। और बात करते हैं इन दोनों के बारे में इस वीडियो में टोटल। तो सबसे पहले मैं बात करूं तो Tata Nexon के फ्रंट लुक के बारे में, तो ऐसी कुछ फ्रंट लुक मिलती है आपको Tata Nexon में। इसकी कुछ ग्रिल्स इस प्रकार से मिलती हैं आपको यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिशिंग में। इसकी हेडलाइट्स आपको कुछ इस प्रकार से मिलती हैं, हेलोजन हेडलैम्प्स मिलते हैं आपको, टर्न इंडिकेटर मिलता है। नीचे की ग्रिल आपको कुछ इस प्रकार की मिलती है फुल्ली ब्लैक कलर में। वहीं बात करूँ महिंद्रा XUV की फ्रंट लुक, तो ये कुछ आपको फ्रंट लुक मिलती है महिंद्रा XUV की। बात करूँ इसकी ग्रिल के नीचे, तो इस प्रकार की आपको इसमें भी ब्लैक ग्रिल मिलती है। महिंद्रा XUV की हेडलैम्प्स कुछ इस प्रकार से मिलते हैं आपको, फ्रंट हेडलैम्प्स, ये भी हेलोजन है, हेलोजन हेडलैम्प्स मिलते हैं इसमें भी, XUV में भी आपको यहाँ पे टर्न इंडिकेटर के साथ में। और नीचे यहाँ पे आपको कोई फॉग लैम्प का ऑप्शन नहीं है नेक्सॉन की तरह।
तो गाइज नेक्सॉन में आपको मिलता है यहाँ पे व्हील कैप के साथ में स्टील व्हील, जिसकी प्रोफाइल है 195 60 R 16। बात करते हैं महिंद्रा XUV के, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से टायर मिलता है आपको XUV में, जिसकी प्रोफाइल है यहाँ पे 205 65 R 16 same है। दोनों कार की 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 बात मैं आपसे करूँ तो यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक और फॉलो मी होम का यहाँ पे Tata Nexon ऑफर करती है की में, लेकिन आपको महिंद्रा में सिंपल की मिलती है, सेंट्रल लॉकिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है आपको, मैनुअल सेंट्रल लॉकिंग का ऑप्शन है।
सो गाइस नेक्सॉन के साइड प्रोफाइल की बात करूँ तो आपको यहाँ पे ये कुछ नेक्सॉन में साइड प्रोफाइल मिलती है। और गाइस यहाँ पे आपको ब्लैक डोर हैंडल्स मिलते हैं, वहीं ब्लैक ORVMs मिलते हैं, बॉडी कलर नहीं मिलते हैं। ऊपर आपको XM वेरिएंट में ही रूफ रेल का ऑप्शन मिल जाता है। अब बात करते हैं XUV 300 के साइड प्रोफाइल की। तो साइड प्रोफाइल में आपको इसमें बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिल जाते हैं, वहीं बॉडी कलर ही ORVMs आपको ऑफर करती है बेस वेरिएंट से ही XUV, लेकिन इसमें आपको यहाँ पे रूफ रेल्स का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। और कंपेयर करते हैं और चलते हैं इनकी बैक प्रोफाइल की तरफ, तो नेक्सॉन की बैक प्रोफाइल कुछ इस प्रकार से मिलती है आपको, और वहीं XUV 300 में बैक प्रोफाइल में आपको ये कुछ मिलता है। चलते हैं इसके पीछे की टेल लाइट्स पर, तो कुछ इस प्रकार से LED tail lights हैं XUV की। और बात करते हैं कि नेक्सॉन की LED tail lights कुछ इस प्रकार से हैं।
Nexon में भी आपको मिल जाती है एलईडी टेल लाइट्स। तो गाइज़ ये तो कुछ हुआ कंपैरिजन एक्सटीरियर का दोनों कार्स का। आप चलते हैं इंटीरियर की तरफ। तो सबसे पहले XUV के फ्रंट डोर की बात कर लेते हैं। तो फ्रंट डोर में आपको कुछ यहाँ पे ये लुक मिलती है, कुछ पॉकेट स्पेस मिलता है नीचे की तरफ। बात करते हैं नेक्सॉन के फ्रंट गेट की, तो ये कुछ नेक्सॉन का फ्रंट गेट इस प्रकार से दिखता है आपको। ड्राइवर साइड का जो फ्रंट गेट है ये है नेक्सॉन की लुक फ्रंट गेट की।
तो गाइज़ XUV में आपको चारों पावर विंडोज़ का ऑप्शन मिल जाता है। साथ में मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पे मिल जाता है ORVM adjust करने का भी ऑप्शन इलेक्ट्रिकली, लेकिन आप इलेक्ट्रिकली फोल्ड नहीं कर सकते इन्हें। बात करते हैं नेक्सॉन में भी चारों पावर विंडोज़ मिलती हैं आपको, और नेक्सॉन में इलेक्ट्रिकली एडजस्ट आप यहाँ पे कर सकते हैं अपने ORVMs को। सो गाइज़ बात करते हैं XUV की फ्रंट सीट्स की, तो ड्राइवर साइड सीट जो आप देख रहे हैं ये आपको हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलती है। बात करते हैं इनके हेडरेस्ट की, जो कि आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं। बात करते हैं Tata Nexon की सीट की, तो इसमें भी आपको कोई हाइट एडजस्टेबल ऑप्शन नहीं मिलता है, पर यहाँ पे हेडरेस्ट भी आपको यहाँ पे दोनों एडजस्टेबल मिल जाते हैं। सो गाइज़ अब हम आ चुके हैं XUV के इंटीरियर में। तो XUV का कुछ इंटीरियर इस प्रकार से मिलता है आपको, जहाँ पे आप स्टीयरिंग देख रहे हैं ये कुछ ऐसा स्टीयरिंग है इसका। यहाँ पे आपको कोई भी स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं XUV में, अपर वेरिएंट्स में वो अवेलेबल होते हैं। MID कुछ इस प्रकार से मिलती है XUV की आपको। बात करूँ यहीं राइट साइड में, तो ये इस प्रकार से कुछ ऑप्शंस हेडलाइट के मिलते हैं, जिनसे आप अपनी फ्रंट हेडलाइट्स को एडजस्ट कर सकते हैं बड़े ही आराम से। बात करते हैं और यहाँ पे तो आपको XUV 300 में कोई भी म्यूज़िक सिस्टम का ऑप्शन नहीं मिलता है, जो पहले डीजल वेरिएंट में मिलता था। स्पीकर्स आते थे, सिर्फ म्यूज़िक सिस्टम तो नहीं पर स्पीकर्स मिलते थे डीजल वेरिएंट में, अब वो भी हटा दिए गए हैं। तो यहाँ पे कोई भी म्यूज़िक सिस्टम का ऑप्शन नहीं मिलता है, आपको आफ्टर मार्केट या बाहर से ही कहीं से लगवाने पड़ेगा इसमें म्यूज़िक सिस्टम। और कुछ इंटीरियर फीचर्स में XUV के बात करें तो यहाँ पे आपको मैनुअल AC का ऑप्शन मिलता है, कोई भी ऑटो AC नहीं है बेस वेरिएंट में XUV के। बात करें इसके ट्रांसमिशन की, तो यहाँ पे आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है XUV 300 W4 base variant के अंदर। यहीं आपको एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है XUV में। बात करें इसके सेंटर में तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का आपको बॉटल स्पेस कप होल्डर्स मिल जाते हैं। बात करें इसके हैंड ब्रेक की, तो ये कुछ आपको हैंड ब्रेक का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे। यहाँ पे आपको कोई भी आर्मरेस्ट नहीं मिलता है। कुछ इस प्रकार का मैनुअल IRVM आपको ऑफर करती है XUV। सो गाइज अब चलते हैं Nexon XM में वेरिएंट में और देखते हैं कि क्या कुछ इंटीरियर में आपको फीचर्स देती है Nexon XM। तो सबसे पहले बात करें तो स्टीयरिंग की, तो ये कुछ आपको स्टीयरिंग मिलता है यहाँ पर। अब Tata Nexon XM में भी आपको यहाँ पे स्टीयरिंग में माउंटेड कंट्रोल्स नहीं मिलते थे जो पहले मिलते थे। और पीछे आप देख रहे हैं इसकी डिजिटल MID, जो कि बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे डिजिटल MID मिलती है आपको। और फीचर्स की बात करते हुए इंटीरियर में, तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको मिलता है इंटीरियर का लुक। XM variant में आपको हरमन का म्यूज़िक सिस्टम का ऑप्शन मिलता है, लेकिन आपको यहाँ पे XUV में जो ऑफ़र नहीं किया जाता बेस वेरिएंट में, इसमें किया जाता है हरमन का म्यूज़िक सिस्टम ऑफ़र। बात करते हैं इसके एसी की, तो यहाँ पे इसमें भी आपको मैनुअल एसी मिलता है। तो सेंटर से बात करें तो यहाँ पे आपको कोई भी आर्मरेस्ट का ऑप्शन इस नेक्सॉन में भी ऑप्शन नहीं मिलता है आर्मरेस्ट का। बात करते हैं इसके मैनुअल ट्रांसमिशन की, तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको यहाँ पे ऑफर किया जाता है। हैंड ब्रेक कुछ इस प्रकार से मिलता है। यहाँ आप देखें तो तीन मोड्स का भी आपको ऑप्शन दिया जाता है, इको, सिटी और स्पोर्ट मोड का। बात करें ड्राइवर साइड सनवाइज़र की, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलता है वैनिटी मिरर। पैसेंजर साइड ज़रूर आपको यहाँ पे वैनिटी मिरर नेक्सॉन में ऑफ़र किया जाता है। ऊपर यहाँ पे आपको एक लाइट भी मिलती है जो कि हेलोजन लाइट है। पैसेंजर साइड डोर में आपको एक पावर विंडो का ऑप्शन मिल जाता है। बात करें इसकी ग्लव बॉक्स की, तो बहुत ही बड़ा ग्लव बॉक्स यहाँ पे आपको ऑफर करती है नेक्सॉन। तो गाइज़ ये तो बात हुई कुछ फ्रंट सीट्स की इन दोनों कार्स की। अब चलते हैं दोनों कार में बैक साइड और देखते हैं क्या कुछ आपको बैक सीट पे ऑफर किया जाता है। तो सबसे पहले XUV में आपको यहाँ पे बैक सीट पर कोई भी हेडरेस्ट का ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है। हेडरेस्ट बिल्कुल हटा दिए हैं यहाँ पे XUV में बैक सीट्स में। बात करते हैं सेंटर में, तो यहाँ पे कोई भी रियर एसी वेंट्स और चार्जर नहीं है। बात करते हैं यहाँ पे ग्रैब हैंडल्स ज़रूर आपको मिल जाते हैं दोनों साइड एक हुक के साथ में। नेक्सॉन में चलते हैं पीछे, तो नेक्सॉन में आपको फिक्स्ड हेड हेडरेस्ट यहाँ पे मिलते हैं। सेंटर में कुछ स्पेस ज़रूर मिलता है पर एसी वेंट्स नहीं मिलते हैं आपको नेक्सॉन में भी। अब गाइस चलते हैं दोनों बूट की तरफ कार्स के। तो पहले XUV के बूट में आपको मिलता है 268 लीटर का बूट स्पेस, और ये जो आपकी रियर सीट्स हैं ये 60-40 स्प्लिट में मिलती हैं आपको। ऐसा कुछ आपको यहाँ पे स्पेयर व्हील ऑफर करती है XUV जो कि सेम प्रोफाइल का है। वहीं बात करें तो नेक्सॉन में आपको 350 लीटर्स का मैसिव बूट स्पेस मिलता है, बहुत ही बड़ा बूट स्पेस नेक्सॉन में ऑफर किया जाता है। नेक्सॉन का स्पेयर व्हील भी यहाँ पे आपको सेम प्रोफाइल आर सिक्सटीन का मिलता है। मैं आपको अगर दिखाऊं तो ये देखिए आर सिक्सटीन यहाँ पे आपको ऑफर किया जाता है स्पेयर व्हील। बात करते हैं दोनों कार में रियर पार्किंग सेंसर की, तो यहाँ पे XUV में भी आपको चार सेंसर्स का ऑप्शन मिलता है पीछे पार्किंग सेंसर्स का। वहीं नेक्सॉन में भी आप जैसा देख रहे हैं चार पार्किंग सेंसर्स का आपके वहाँ पे ऑप्शन मिलता है। बात करते हैं इन दोनों के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो आप जैसा देख रहे हैं XUV में मिलता है आपको 180 एम एम का यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस। वहीं बात करें नेक्सॉन में तो आपको ज़्यादा मिलता है जो कि है 209 एम एम का। तो ये थी आज की कुछ वीडियो कंपैरिजन की जो मैंने आपको दिखाई Mahindra XUV 300 W4 और Tata Nexon XM की। तो गाइज़ दोनों ही गाड़ी के जो एक्स शोरूम प्राइस है वो लगभग लगभग सेम है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है बिल्कुल भी। तो ये कंपैरिजन वीडियो बहुत बनाना ज़रूरी था दोनों का कि आप अगर कंफ्यूज हैं सेम प्राइस रेंज में कौन सी कार लेनी चाहिए, तो ये कंपैरिजन वीडियो आपको आज यहाँ पे ज़रूर हेल्प करी होगी, जिसमें मैंने कवर किए सारे Interior Exterior Features दोनों ही कार के। तो मैं मेरे अगर ओपिनियन में मानेंगे तो यहाँ पे मुझे Tata Nexon XM variant जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा यहाँ पे XUV के मुकाबले। सेम प्राइस रेंज में आप नेक्सॉन के लिए ज़रूर जा सकते हैं। तो गाइज़ आज की वीडियो में यही था। इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें गाइज़, Please SUBSCRIBE करें।
मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।